Enterprise risk management, हर ऑर्गेनाइजेशन या फिर एंटरप्राइज जो बिजनेस रन कर रहा होता है उसको बहुत सारे अलग-अलग टाइप के रिस्क होते हैं जिसकी वजह से उस कंपनी का, उस ऑर्गेनाइजेशन का लॉस हो सकता है, यहाँ तक कि कंपनी बंद भी हो सकती है। जैसे कि कॉम्प्लियंस रिस्क, जो बेसिक है कॉम्प्लियंस रिस्क, यानी कि बहुत सारे रूल्स होते हैं, लॉज होते हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशन को फुलफिल करने होते हैं, फॉलो करने होते हैं। उस लॉज के अकॉर्डिंग जो है उनको परफॉर्म करना होता है अपना बिजनेस एक्टिविटी। अगर वो उस लॉ को, उस रिक्वायरमेंट को वायलेट करते हैं तो उनके अगेंस्ट एक्शंस लिया जा सकता है, जिसकी वजह से उनको फाइन देना पड़ सकता है या फिर हो सकता है कि वो कंपनी बंद भी हो जाए। तो compliance risk, a violation of external law और requirement like company's inability to produce timely financial statement in accordance with the applicable accounting rules. तो जो आईसीआई का आपने कंपनी एक्ट पढ़ा होगा तो उनके उसके अकॉर्डिंग जो है क्या है कि हर साल जो है फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है कंपनीज को जारी करना होता है। तो अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट कंपनी एक्ट के अकॉर्डिंग जो अकाउंटिंग रूल्स है उसके अकॉर्डिंग अगर वो पब्लिश नहीं करती है तो कहीं ना कहीं उस कंपनी के, उस एंटरप्राइज के ऊपर रिस्क रहेगा कि उसके अगेंस्ट जो है एक्शंस लिया जा सकता है। इसी तरीके से लीगल रिस्क होता है। द कंपनी में फेस लॉ सूट और पेनल्टी फॉर कॉन्ट्रैक्चुअल डिस्प्यूट और रेगुलेटरी इश्यूज, यानी कि अगर आपने किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया तो और आपने उसको सही से कॉन्ट्रैक्ट को डील नहीं किया, कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल नहीं किया, कोई डिस्प्यूट हो गया या फिर कोई आपने रेगुलेटरी एक्शंस आपके ऊपर लिए जा सकते हैं। आप सपोज कि आपने किसी कस्टमर को जो है डील किया और उस कस्टमर को आपने जो है बिल सही से नहीं दिया या फिर बिलिंग में कोई एरर आ गई तो उसकी वजह से डिस्प्यूट हो सकते हैं, तो उसकी वजह से आपके ऊपर लीगल रिस्क आ सकता है। इसी तरीके से स्ट्रेटेजिक रिस्क है जो कि लॉन्ग टर्म में जो है कंपनी को थ्रेट पहुंचा सकती है, जैसे कि न्यू मार्केट पार्टिसिपेंट्स जो होते हैं, यानी कि आप जिस भी मार्केट में अपना बिजनेस रन कर रहे हैं उसी मार्केट में कोई नया पार्टिसिपेंट आ गया और वो लो कॉस्ट में जो है गुड्स को प्रोवाइड कर रहा है, तो यहाँ पे आपको रिस्क है। ऑपरेशनल रिस्क यानी कि डे टू डे जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें जो है कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे कि सपोज कि कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया और जिसकी वजह से कंपनी का वेयर हाउस है जहाँ पर इन्वेंट्री को स्टोर करके रखा जाता है वो जो है डिस्ट्रॉय हो जाता है, तो उसको कैसे डील करना है। इसी तरीके से सिक्योरिटी रिस्क है, यानी कि आपके पास जो भी डेटा है आपका या फिर आपके कस्टमर्स के जो डेटा है वो लीक होने का खतरा, जो ऑनलाइन आजकल देखते हो कि हैकिंग हो जाती है और आपका डेटा पूरा जो है लीक हो जाता है, तो इसको भी जो है ये भी एक तरीके का रिस्क है। इसी तरीके से फाइनेंशियल रिस्क है जहाँ पर आपके ऊपर ज़्यादा डेप्ट हो जा रहा है या फिर फाइनेंशियल स्टैंडिंग ऑफ जो कंपनी है वो उतनी अच्छी नहीं है। तो ये अलग अलग जो रिस्क हैं ERM इन्हीं रिस्क को जो है एड्रेस करता है, यानी कि जो enterprise risk management है वो इन्हीं रिस्क को जो है मैनेज करने की कोशिश करता है। यानी कि अगर आप इन रिस्क को मैनेज कर लेते हो तो आप अच्छे से अपना बिजनेस जो है परफॉर्म कर पाएंगे, लेकिन अगर इन रिस्क को जो आप मैनेज नहीं कर पाते हो, इन जो कॉम्प्लियंस है, जो रूल रेगुलेशंस हैं, जो डिस्प्यूट्स हैं, उनको आप रिजॉल्व नहीं कर पाते हो, चाहे वो होने के बाद आप उसको रिजॉल्व कर रहे हो, चाहे पहले ही प्रिकॉशनरी तौर पर आप उसको रिजॉल्व कर रहे हो, तो अगर आप रिजॉल्व कर लेते हो तो आप बिजनेस अच्छे से परफॉर्म कर पाओगे। अगर रिजॉल्व नहीं कर पाते हो तो फिर कहीं ना कहीं आपको जो है उसका भुगतान करना पड़ेगा, चाहे वो फाइनेंस के फाइनेंशियली भुगतान करना पड़े, चाहे फिर आपको जो है अपनी हो सकता है कि वो प्रोडक्ट लाइन या फिर हो सकता है कि आपको अपनी पूरी कंपनी बंद करनी पड़ जाती है। तो enterprise risk management का मतलब क्या हो गया कि एक company's approach to managing risk, यानी कि किस तरीके से जो कंपनी है, जो एंटरप्राइज है, वो रिस्क को मैनेज करती हैं। It is the practices, policies and framework for a company to handle a variety of risk its business faces. तो यानी कि जो बिजनेस डिफरेंट टाइप के रिस्क को फेस करती है उसको किस तरीके से जो है आप मैनेज करते ही, एंटरप्राइज मैनेज करती है, क्या प्रैक्टिसेस, क्या पॉलिसीज, क्या फ्रेमवर्क बनाती है उस रिस्क को मैनेज करने के लिए, वही चीज़ enterprise risk management कहलाता है। तो इट हेल्प प्रिवेंट लॉसेज और अनएक्सपेक्टेड नेगेटिव आउटकम। तो अगर आप एंटरप्राइज जो है वो अच्छे से रिस्क को मैनेज कर रही है तो इससे जो अनएक्सपेक्टेड नेगेटिव आउटकम होते हैं या फिर जो लॉसेज होते हैं उसको आप जो है प्रिवेंट कर सकते हो। अगर आपने कोई एक्ट या फिर कोई रूल फॉलो नहीं किया और फिर उसकी वजह से आपको जो हो सकता है कि फ़ाइन देना पड़ेगा, तो ये जो फाइन जा रहा है ये क्या है, एक तरीके का लॉस हो गया आपको, तो वो आप जो है प्रिवेंट कर सकते हो। It helps a company set the plans in place to strategically approach risk. तो यहाँ पे क्या है कि अगर आप enterprise risk management ये अप्रोच अपनाते हो तो इससे जो है आप स्ट्रेटेजिकली जो रिस्क है उसको जो है आप रिजॉल्व कर सकते हो, उसको जो है मैनेज कर सकते हो। क्लियर। तो हम बात कर लें कि enterprise risk management में कंपोनेंट क्या है, यानी कि क्या क्या स्टेप्स होते हैं, किस तरीके से जो है enterprise risk management किया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले अगर आपको जो है रिस्क को मैनेज करना है, एंटरप्राइज को, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को रिस्क को मैनेज करना है, तो सबसे पहली चीज़ आपको अपने बारे में पता होना चाहिए, यानी कि आपका जो इंटरनल एनवायरनमेंट है उसको अच्छे से समझिए कि आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, आपका कॉर्पोरेट कल्चर कैसा है, the atmosphere and corporate culture within the company set by its upper management, board of director या फिर एम्प्लॉय। तो जो आपका कॉर्पोरेट कल्चर है, जो इंटरनल एनवायरनमेंट है, उसको अच्छे से समझिए। क्लियर। उसके बाद फिर आप जो है इवेंट को आइडेंटिफाई करिए। इवेंट आइडेंटिफिकेशन का मतलब होता है कि आपके पास यानी कि जो एंटरप्राइज है जिस भी मार्केट में, जिस भी कंट्री में रन कर रहा है, वहाँ पे क्या कौन कौन से इवेंट्स हो रहे हैं, कौन कौन सी घटनाएँ घट रही हैं। क्योंकि जो रिस्क होता है ना वो अलग अलग जो घटनाएँ घट रही होती हैं आपके आसपास, चाहे वो मार्केट में हो, चाहे वो आपकी कंट्री में हो, पॉलिटिकल हो, जो घटनाएँ घटती हैं, जो नेचुरली डिजास्टर्स होते हैं, उनकी वजह से कहीं ना कहीं आपके ऊपर जो है रिस्क आता है। तो इवेंट को आइडेंटिफाई करिए। पॉजिटिव इवेंट्स में have great impact on company, यानी कि अगर जो इवेंट हो रहे हैं वो पॉजिटिवली आपको अफेक्ट करते हैं तो उसका अच्छा इंपैक्ट आपके कंपनी के ऊपर पड़ेगा। वहीं पे अगर निगेटिव इवेंट्स हैं तो कहीं ना कहीं वो डेट्रीमेंटल आउटकम्स देंगे कंपनी को, यानी कि कंपनी का कहीं ना कहीं नुकसान हो सकता है। क्लियर। वहीं पे नेक्स्ट है रिस्क असेसमेंट, यानी कि सबसे पहले आपने अपने इंटरनल एनवायरनमेंट को अच्छे से स्टडी कर लिया, देन आपने इवेंट जो आसपास घट रही हैं उसको अपने आइडेंटिफाई किया, उसके बाद अब आप जो इवेंट्स घट रही हैं आपके आसपास उसमें रिस्क असेसमेंट को आप आइडेंटिफाई करोगे, यानी कि जो भी घटनाएँ घट रही हैं आपके पास उससे आपको क्या रिस्क हो सकता है। जैसे कि अभी आपने देखा कि हिंडनबर्ग ने जो है एक रिपोर्ट निकाली, उसके बाद जो है अडानी के शेयर्स नीचे गिर गए, अडानी के शेयर्स क्या हो गए, नीचे गिर गए, उनकी वैल्यू कम हो गई। अब जो है इसकी वजह से क्या आपके ऊपर रिस्क आ सकता है, आपको क्या चीज़ें खतरा हो सकती है इन चीज़ों से, मार्केट में जो फेरबदल हो रहा है उसको आपको असेस करना है। तो risk assessment, understanding the likelihood and financial impact of रिस्क, यानी कि वो जो रिस्क आया है, जो इवेंट हुआ है, उसकी वजह से क्या चीज़ें जो है उसका क्या इम्पैक्ट आपकी कंपनी में पड़ सकता है, चाहे वो वर्किंग में हो चाहे वो फाइनेंशियली तौर पे हो, उसको आपको एक्सेस करना है। देन आपको जो है उसको इन्फॉर्मेशन और कम्युनिकेशन, यानी कि आपको जो उस चीज़ों को अलग अलग जो आपके अपर मैनेजमेंट है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है, उनको इन्फॉर्म करना है, उसको कम्युनिकेट भी करना है उस रिस्क असेसमेंट को, कि यानी कि इन चीज़ों से ये खतरा हो सकता है हमें और आपको जो है उसके लिए अब तैयार हो जाना है। तो अब जब आपने रिस्क असेस कर लिया तो अब आपको रिस्क को रिस्पॉन्स करना होगा, यानी कि उस रिस्क को हैंडल करना है। तो अब आप जो है या तो अवॉइड कर सकते हो रिस्क को, या तो रिड्यूस कर सकते हो, या तो शेयर कर सकते हो, या फिर आप रिस्क को एक्सेप्ट कर सकते हो। तो रिस्क को अवॉइड कैसे कर सकते हैं? देखिए, रिस्क को अवॉइड करने का मतलब ये है कि जिस चीज़ पे भी आपको खतरा है उस चीज़ को आप हटा दीजिए। सपोज कि आप कोई प्रोडक्ट एक्स है, उस प्रोडक्ट एक्स को आप बना रहे हैं और आगे चल के उस प्रोडक्ट एक्स की डिमांड खत्म होने वाली है, उस प्रोडक्ट एक्स की डिमांड खत्म होने वाली है, तो आप पहले से उसको जो है बंद कर दो, आप उस पर क्यों इन्वेस्टमेंट करो, उस जो प्रोडक्ट को आप हटा दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि आगे चल के उसकी डिमांड नहीं होगी। तो अवॉइड कर दिया आपने, रिस्क को अवॉइड कर दिया, आपने वो काम ही नहीं किया। जब वो काम ही नहीं करोगे तो रिस्क होगा ही नहीं। क्लियर? तो an example of risk avoidance is a company shutting down a product line and discontinuing selling a specific good. तो आप क्या करते हो, या तो बंद कर दो उस काम को या फिर जो है शट डाउन कर दो। क्लियर? दूसरा है रिड्यूस करना। रिस्क को रिड्यूस करने का मतलब ये है कि आप कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हो या कुछ ऐसा डिसीजन मेकिंग करते हो जिससे कि जहाँ पे आपको एक लाख का नुकसान होने वाला था, अब वहाँ पे आपको सिर्फ पचास हज़ार या फिर बीस हज़ार का ही नुकसान हो रहा है। तो आपने क्या किया, रिस्क को रिड्यूस किया। आपको पता चला कि मार्केट में कोई नया जो है कंपटीटर आ गया है, वो अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट दे रहा है, तो आपने अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी जो है इंप्रूव कर दी, तो रिस्क रिडक्शन कर रहे हैं। वहीं पे अगला है रिस्क शेयरिंग। रिस्क शेयरिंग कहने का मतलब यहाँ पर आप क्या है कि अपने रिस्क को आप शेयर कर देते हो। आपको पता है कि आगे चलकर मार्केट में ये लॉस हो सकता है या फिर ये टेक्नोलॉजी खराब हो सकती है, तो आप पहले से उसको ही इंश्योरेंस ले लेते हो। तो इंश्योरेंस ले लिया यानी कि आपने रिस्क को क्या किया, शेयर कर लिया है इंश्योरेंस कंपनी के साथ। और वहीं पे नेक्स्ट है रिस्क एक्सेप्टेंस। रिस्क एक्सेप्टेंस का मतलब है कि यहाँ पर आप जो है आप अपना काम एज इट इज़ कर रहे होते हो, आप ये देखते हो कि जब रिस्क होगा, जब वो घटना घटेगी तो देखा जाएगा, तब हम उसको हैंडल करेंगे। तो रिस्क को आप एक्सेप्ट कर लेते हो। क्लियर? तो या तो आप अवॉइड कर दो, या तो रिड्यूस कर लो, या तो शेयर कर लो किसी इंश्योरेंस कंपनी के साथ, या फिर जो है आप उसको एक्सेप्ट करो और जो भी नुकसान होगा उसको आप जो है बियर करेंगे। वहीं पे नेक्स्ट है मॉनिटरिंग, यानी कि आपने जो है इंटरनल इन्वायरमेंट को स्टडी किया, उसके बाद फिर आपने जो है वहाँ पर इवेंट को आइडेंटिफाई किया, रिस्क रिस्क असेसमेंट किया, रिस्क को जो है रिस्पॉन्स किया, यानी कि रिस्क को रिड्यूस करने की, अवॉइड करने की, या फिर शेयर करने की, या फिर एक्सेप्ट करने का डिसीजन लिया। उसके बाद फिर आप, आप मॉनिटर भी करोगे, यानी कि ये नहीं कि एक बार आपने जो है रिस्क असेसमेंट कर लिया, उसको वो अवॉइड कर लिया, उसके बाद फिर आप जो है छोड़ दोगे, नहीं, आप जो है कंटिन्यूस बेसिस पे मॉनिटरिंग भी करते हो। तो मॉनिटरिंग करने के लिए आप क्या करोगे, कोई एक इंटरनल कमेटी या फिर एक्सटर्नल ऑडिटर को अपॉइंट कर लोगे जो कि रिव्यू करेगा आपकी पॉलिसीज़ को, आपके प्रैक्टिसेस को, और ये भी चेक करेगा कि जो आपने एक्चुअली परफॉर्म किया है वो आपके पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स के अकॉर्डिंग है कि नहीं है, जैसा पॉलिसी डॉक्यूमेंट सजेस्ट करता था वैसे ही आपने परफॉर्म किया है कि नहीं किया है। वहाँ पर आपसे फीडबैक लिया जाएगा, डिफरेंट एम्प्लॉय से फीडबैक लिया जाएगा, कंपनी का डेटा को एनालाइज किया जाएगा और मैनेजमेंट को जो है इन्फॉर्म किया जाएगा, जो भी अनप्रोटेक्टेड रिस्क है या फिर जो भी रिस्क असेसमेंट होगा उसका इन्फॉर्म किया जाएगा। तो मॉनिटरिंग करना जरूरी होता है। तो इस तरीके से जो है enterprise risk management किया जाता है। तो आपने क्या किया, पहले आपने इंटरनल एनवायरनमेंट को अपने स्टडी किया, अपने ऑर्गेनाइजेशन को स्टडी किया, इवेंट को आइडेंटिफाई करते हो, इवेंट को मॉनिटर करते हो, उसके बाद फिर उससे जो भी पॉजिटिव इवेंट है उसको देखते हो, नेगेटिव इवेंट है उसको देखते हो, रिस्क को एसेस करते हो, रिस्क को रिस्पॉन्स करते हो और फिर कंटिन्यूस बेसिस पे मॉनिटरिंग करते हो। तो ये जो है enterprise risk management का कंपोनेंट हो गया, फिर आप कह लीजिए कि एक तरीके का प्रोसेस हो गया। बेनिफिट की बात कर लें कि ERM की बेनिफिट्स क्या है, enterprise risk management के क्या बेनिफिट हैं। तो अगर कोई भी एंटरप्राइज है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, वो रिस्क मैनेजमेंट करती है तो सबसे पहली चीज़ कि greater awareness about the risk होगा जो कि ऑर्गेनाइजेशन फेस करती है, एंड एबिलिटी होगी कि आप उस रिस्क को रिस्पॉन्ड कर सकें। भाई आप रिस्क मैनेजमेंट कर रहे हो तो आप पहले से असेस कर लोगे कि हाँ इन इन चीज़ों से खतरा है आपको, और उसके लिए पहले से आप जो है प्रिपेयर कर लोगे कि आपको अवॉइड करना है, शेयर करना है, एक्सेप्ट करना है या फिर रिड्यूस करना है। क्लियर। नेक्स्ट है enhanced confidence about the achievement of strategic objective, यानी कि अब जो है आप जब रिस्क को मैनेज कर रहे हो सही तरीके से तो आप जो है आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि हाँ मैं अच्छे से आसानी से अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकता हूँ, क्योंकि आपको पता है कि मैंने जो भी रिस्क थे उनको रिड्यूस कर लिया फिर उनको अवॉइड कर दिया है, तो कॉन्फिडेंस इंप्रूव होगा। Improved compliance with legal regularity and reporting requirement, तो रिस्क को मैनेज करोगे तो जो आपकी कॉम्प्लियंस है कि लीगल रूल हो गए, रेगुलेटरी बॉडीज हो गई, रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स हो गए, उन सभी को जो है आप सही से फॉलो करोगे, सही से उसको जो है एप्लीकेबल करोगे। Increased efficiency and effectiveness of operation, तो जब ओवरऑल सारी चीज़ें सही रहेंगी, आपको पता है कि रिस्क क्या है, आपने उनको रिड्यूस कर लिया, उसको अवॉइड कर लिया, आप जो है कॉन्फिडेंस आपका इंप्रूव हो गया, आप लीगल रेगुलेटरी और रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट को भी सही तरीके से फुलफिल कर रहे हो, तो बट ऑब्वियस सी बात है कि आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन की जो एफिशिएंसी है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की, एंटरप्राइज की, वो एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस काम करने का वो इंप्रूव होगा ऑपरेशंस में जो day to day activities perform की जाती है। तो ये जो है बेनिफिट है ERM के। Wish you all the best, keep watching.